जैसा कि आपने टाइटल में देखा मित्रों, आज हम जानेंगे कि किसी के हाथ में सोना कहाँ से देखते हैं। सोना मतलब सोने का मतलब कि उसके पास कितना सोना है, क्या उसके घर में सोना है? तो सोने को आज हम देखेंगे हथेली में। बहुत अच्छी ट्रिक बता रहा हूँ मित्रों, गुड़ है, सीक्रेट है। देखिए, यहाँ बनता है हमारा money triangle. कोई लक लाइन होती है, माइंड लाइन होती है और यहाँ से बुद्धि की लाइन। आज पूरी बात नहीं करेंगे, केवल money triangle की बात करेंगे। पैक्ड है, देखिए ये हथेली देखिए। अब इन हथेली को कैसे देखेंगे कि इनके घर में सोना है या नहीं? तो सोना अगर देखना है तो किसी भी जातक की हथेली में यहाँ देखिए। अब ये बीच में हमारी माइंड लाइन होती है, ये हमारी लाइफ लाइन है, ये एक लक लाइन हो सकती है किसी की, और ये तो और ये यहाँ पे हार्ट लाइन है। अब और यहाँ से निकलती है हमारी बुध की रेखा जो बुध पर्वत तक जाती है, जिसमें हम बुद्धि पाते हैं। अब ये ट्रायंगल अगर क्लोज्ड हो गया तो घर में सोना है, अच्छा खासा सोना है। अब हम साइज़ की बात करते हैं। साइज़ भी बहुत वो होता है। अब जैसे इतना बड़ा बने, देखिए पहले हथेली के मुकाबले में बता रहा हूँ। अब इतना बड़ा बने तो घर में अच्छा पैसा है और आगे की भी प्लानिंग है। इतना बड़ा है तो अब घर में सोना है। तो इतना बड़ा अगर दूसरी लाइन भी बन जाती है, इतना बड़ा अगर बन जाता है money triangle, तो अब घर में सोना है और एसेट्स भी है। और अगर इतना बड़ा बन जाए और यहाँ पे अगर इतना, मैं सेकंड स्टेज की बात कर रहा हूँ, अगर सोना है तो इतना रहेगा कि आपकी जो जीवन है वो आराम से गुजर जाएगा। अगर इतना बड़ा ट्रायंगल हो गया, अगर मान लीजिए इतना बड़ा हो गया जैसा कि जातक के हाथ पे है, तो इसमें क्या हो गया, आगे वाली पुश्त भी खाएंगी। तो ऐसे हम वर्गीकरण कर सकते हैं ज्योतिष में। तो मित्रों आज हमने जाना कि सोना कैसे देखते हैं। एक बार देखिए इन जातक को। अब ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, क्लोज्ड है, पूरा पूरा क्लोज्ड है। और जिस हिसाब से बड़ा है तो ये अरबों की संपत्ति के मालिक हैं, हम आराम से कह सकते हैं। अगर इतने होते तो करोड़पति होते, इतने होते तो लखपति होते। पहले के ज़माने में सस्ता था तो इसको हज़ार मान लीजिए, इसको लाख मान लीजिए, इसको करोड़ मान लीजिए। अब जो ज़माना है लाखों का है कि आप कुछ भी, आप एक छोटी सी ज़मीन खरीदने जाते हैं या सोना ही खरीदने जाते हैं तो हज़ारों का ग्राम में आता है, हज़ारों का, एक हज़ार का नहीं। तो इसीलिए ये केवल आप money triangle देखकर जान सकते हैं कि सोना है या नहीं।
अगर money triangle पूरा बंद होगा तो कुछ और भी प्रॉपर्टीज़ हो सकती है हाथ में। हम ये एडिशनल बात कर ले आज। हमारा जो टाइटल का पर्पज़ था वो ख़त्म हो गया है यहाँ पे। तो उनका क्या होगा, शुक्र पर्वत भी बहुत गजब होगा, इसका ट्रायंगल पूरी तरह क्लोज्ड होगा, क्योंकि शुक्र तो धन के देवता हैं और उसको लाने वाले जो शुभ अशुभ दे, शुभाशीष देते हैं वो गुरु। तो देखिए गुरु भी अच्छा होगा इनका। तो अब मैं इसको एक रिवर्स ज्योतिष के रूप में ले रहा हूँ, क्योंकि लोग क्या करते हैं पर्वत को डिफाइन करके ट्रायंगल बताते हैं। मैं ट्रायंगल को से लेकर आपको पर्वत की सैर कराता हूँ। तो उसका गुरु बहुत अच्छा होगा। अब उनके शनि भी अच्छे होंगे। देखिए बड़े पर्वत है, साफ़ सुथरा है। हाँ, ये लंबी यहाँ से लाइन गड़बड़ हो रही है आगे जाके, तो इनको कहीं ना कहीं दिक्कत होगी। अब वो क्या दिक्कत होगी, अब एक ये दूसरी चीज़ है। अब मैं अभी आता हूँ उसके ऊपर। ऐसे सूर्य का पर्वत है तो सूर्य के पर्वत में भी आप सूर्य लाइन देख पाएंगे। और वो जो बुध का पर्वत होता है, ऐसे लोगों की बुद्धि बहुत तेज़ होती है। ये देखिए इनकी बुद्धि इतना बड़ा पर्वत है और यहाँ पे ट्रायंगल भी बने हुए हैं, एक यहाँ बना हुआ है। तो बुद्धि में भी कुशाग्र है और कुशाग्र बुद्धि से जो बढ़कर होता है, ऐसा ट्रायंगल क्या देता है। कुशाग्र बुद्धि तो सभी लोगों के पास में, भारत में जो पैदा होगा उसको कुछ, उसको तो कुशाग्र बुद्धि मिलेगी। सरस्वती माता की आरती में कहा गया है कि बुद्धि द्रुत होनी चाहिए, द्रुत बुद्धि करे देवी त्राहि माम शरणागतम, बलि होम प्रिय नमः त्राहि माम शरणागतम, ऐसा सरस्वती माता की आरती में कहा गया है। अब मैं जो बता रहा था कि शनि पर्वत कटा है, अब आप देखिए यहाँ पे एक रिवर्स ज्योतिष, यहाँ शनि पर्वत कटा है लेकिन ट्रायंगल पूरा बना है। एक बार नई पिक्चर लेते हैं। ये थोड़ा सा ज्योतिष अब गजब होने वाला है। कभी-कभी मित्रों क्या होता है कि बनाना कुछ और होता है, लेकिन उससे बेटर चीज़ मेरे को स्क्रीन पे जिस समय मैं बोल रहा हूँ इस समय ज़्यादा अच्छी दिख जाती है, क्योंकि इस समय हथेली मैग्नीफाइंग लेंस के ऊपर रहती है। अब देखिए इनका money triangle कंप्लीट है और शनि पर्वत पे डिस्टर्बेंस है। ये देखिए योग पड़ा हुआ है। भारत में आप देखेंगे जो सोना है, आज हम सोने को लेके चले थे, सोने की एक कहानी मैं आज आपको सुनाऊं। भारत में जितना सोना है, ये लोग, भारत एक ऐसा देश है, इसको इतना लूटा गया, इतना लूटा गया, इतना लूटा गया कि कोई और देश को नहीं लूटा गया इतना। और जिसको देखो वो चला आ रहा है, भाई पूरा मिडिल ईस्ट चला आ रहा है, पूरा यूरोप चला आ रहा है, अमेरिका के भी लोग चले आ रहे हैं। सबको भारत को ही लूटना है, जापानियों को भी भारत को लूटना है, चाइना को भी भारत को लूटना है। आसपास के जो पड़ोसी देश है, अभी तक तो स्थिति अच्छी बनी है, नहीं तो दस साल पहले हमको चमका देते थे।
तो क्यों लूटना है, क्या लूटना है भारत के अंदर, उसको समझिए। आज फिर टाइटल प्रासंगिक हो गया, सोना लूटना है भारत का, क्योंकि भारत में बहुत सोना है। कितना सोना है क्या पता, कितना सोना है। लूट लूट के परेशान हो जाएंगे तो भी नहीं लूट पाएंगे, इसलिए लोग यहीं बस गए, क्योंकि कोई, कोई लूटने के लिए आया और यहाँ महल दिख गए सोने के लोगों को। ऐसा कहा जाता है कि जब अंग्रेज जहांगीर के दरबार में गए, भारत की संपत्ति है भाई, जहांगीर के पास भी वहाँ भारत की संपत्ति थी, तो उसका महल देखकर उसमें उसने लिखा कि when they saw they felt poor. कह रहे वो इतने वो रा-, वो राजशाही लोग अपने आप को इतना गरीब फील करने लगे जब उन्होंने जहांगीर का दरबार देखा, और उन्होंने देखा रूबी पन्ने जो हम तिजोरी में रखते वो ये महल में बने हुए हैं, यहाँ पूरे चबूतरे के चबूतरे मूंगे के और पता नहीं क्या स्फटिक के बने हुए हैं। अरे हम जिसको लूट के धरती अंदर रखते हैं तिजोरी में, वो उन्होंने ये ईंट और रेत के स्थान पे काम कर लिया है, निर्माण कर दिया लोगों ने अपने अपने महलों का, सोने के महल बना लिए, इतना सोना है। मित्रों, भारत में पारस पत्थर की जो कहानी है ये सच में थी, और आज भी वो पत्थर मध्य प्रदेश जहाँ मैं रहता हूँ उससे कुछ ही दूरी पर एक तालाब में फेंका गया, लोग आज भी ढूंढते हैं। वो पत्थर में करामात थी, इसलिए, इसलिए ये पारस और पारस सा-, साहित्य जो है, दर्शन एक बना भारत में पारस, फिर जैन धर्म में भी पारस एक दर्शन बना, पारस एक पत्थर है, तो उसमें उसको सोना बनाने की कैपेसिटी थी। अब भारत में कितना सोना लूटा गया उसका कोई हिसाब किताब नहीं है। ज़्यादा किसी कोई अगर चर्चा में क-, कोई बोलता है तो लोग उसको क्या बोलते हैं कि यार जो लूटा लूटा आप छोड़ो। लेकिन एक बहुत अच्छी बात जो ये देवों की धरती है, आज भारत में सोनभद्र में सोने की खदानें मिली हैं। जितना भारत के घरों में और सरकारी तिजोरियों में बंद है सोना, उसका दस गुना से भी ज़्यादा सोनभद्र में है। है ना मित्रों, कितनी अच्छी बात। तो सोना है, जब तक भारत है सोना है। और ये व्यक्ति हैं, देखिए ये क्लॉक। अब मैं बता रहा था कि यहाँ पे, यहाँ पे तो यव है, यहाँ पे डिस्टर्बेंस है शनि में, तो फिर money triangle कंप्लीट है। तो मैंने जो दूसरी कहानी सुनाई आपको कि सोनभद्र में जो पहाड़ है जहाँ सोना रखा हुआ है भारत का और लोगों के घरों में, उसका दस गुना सोनभद्र में है। ये है इनका सोनभद्र, ये लाइन है सोनभद्र और ये लाइन है सोनभद्र। और इसमें अगर किसी को मुझे नंबर देना पड़ेगा तो मैं बीच में ये केतु पर्वत से जो लाइन लिख ली है, इसे कहते हैं सोनभद्र का सोना, जो ऊपर तक जाएगी। एक और लाइन यहाँ पे राहु, इनके पास दो दो राहु लाइन है, इनके पास झटके का भी धन है।
ऐसे लोग बड़े इन्वेस्टर होते हैं कभी कभी बीस लाख लगाते हैं, दो करोड़ मिल जाते हैं, ये भी होता है। और कुछ लोग क्या होता है कि दस लगाते हैं और उनको तीन भी नहीं मिलते हैं। तो ये बहुत कलात्मक हाथ है और जिस प्रकार इनका शुक्र बना हुआ है, वो काफ़ी सुंदर भी, बहुत सुंदर व्यक्ति है ये। और देखिए चंद्र कितना अच्छी कट में है तो चंद्र अच्छा रहेगा तो इनको महिलाओं का साथ बहुत अच्छा मिलेगा। महिलाएँ इनको, इनके प्रति आकर्षित फील करेंगी अपने आप को, क्योंकि चंद्रमा ऐसा बना हुआ है, चंद्रमा पूरा अट्रैक्शन देता है। तो एक संपत्ति इनके पास भी है। यहाँ जो मैं सोनभद्र की बात कर रहा था कि ये सोनभद्र लाइन एक तरीके से मैं बोलूँ इस टाइटल के हिसाब से तो ये राहु रेखा ने काट दिया है। तो आने वाला जो इनके पास दस गुना है, अब वो रुक गया है। ये इस हाथ का एनालिसिस है। मैं सुंदरता की बात कर रहा था, इनकी मनोरम छवि है, क्योंकि इनका चंद्रमा बता रहा है, और इनका अंगूठा देखिए कितना शानदार है, अपने हक के लिए लड़ने वाले, उंगलियां बिल्कुल सीधी सीधी, बहुत आकर्षक व्यक्ति हैं। महिलाएं अगर इन्हें देख लेंगी तो बिना आकर्षित हुए नहीं रह सकती हैं। और इनकी खूबसूरती कुछ ऐसी होगी कि जिसकी निगाह लग जाए तो वहाँ निगाह लग जाए और मन भी वहीं रमण करने लगे। तो आज मैंने, आज हमने हाथ में सोना देखा। क्लोज्ड ट्रायंगल बड़ा सोना होता है। श्री गणेशाय नमः, माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम। मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते जाना मित्रों, बने रहें।